अब देखिए question कुछ बच्चों का comment आ रहा है भी पढ़ते हैं उसको कहता है यहाँ पर determine determine the residential status of Mr. X in the previous year 2021 who left India first time वो इंडिया पहली बार छोड़ के गया और कब छोड़ के गया इंडिया को पहली बार 16 and come back फिर दुबारा आ गया 19, 2019 जो भी time बिताया है फिर वापस आ गया he again left for Dubai फिर दुबारा चले गया इंडिया से वो and come back फिर दुबारा आ गया to settle in इंडिया फिर क्या होता है वो इंडिया में पर्मानेंटली सेटल हो गया इसका रेजिदेंशल स्टेटस बताना है आगे बोला नहीं गया शायद मैंने लिया नहीं वहां से क्रॉप करने में रहे गया हो हाँ यह कह रहा था डिटर्माइन रेजिदेंशल स्टेटस रह गया होगा तो हमें इसका जर्नली रेजिदेंशल स्टेटस कोशन समझ में आया है चलिए पहले हम पूरा साल बना लेते हैं यह पूरा साल है स्टार्ट कब होगा कौन से साल के लिए निकालना है बताये नहीं है इसने मैं बता देता हूँ यहाँ पे कुशन में मिसिंग रहे गया थोड़ा सा आपको अगेन बताना है मैंने बता दिया ठीक है कब के लिए बताना है बस आप इसको ध्यान रखेगा बताना है अब येर कब स्टार्ट होगा सर एक चार दो हजार बोलो बीज और एंड कब होगा एक अत्यस तीन दो हजार अब कुछ बच्चे कह रहे हैं सर उपर तो सोल है उसको छोड़ो अभी मैं बताऊंगा आप देखते जाओ बस अब पहले हम करेंट इयर में तो देख लिए कि क्या हो रहा है उसके बाद वो पुराने साल का देखेंगे ना साथ सो तीस दिन वाला और वो दो बार एट लिस वो पीछे देखेंगे तो सर पहले यहां पर देखते हैं वो इंडिया इस साल की बात करते हैं 2020 में कवा है 16 में गया कमबेक हुआ 2019 में और फिर यह दुबई गया 20 में मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं इसमें कुश्चन में कुश्चन के अकॉर्डिंग हम इसको थोड़ा एक साल पीछे निकाल लेते हैं तो बढ़िया कुश्चन बन जाएगा हम निकाल लेते हैं नहीं रहने दो वही रहने दो जो होगा देखा जाएगा सर इंडिया वापस आया 19 में उसको छोड़ते हैं 15.6.2020 मतलब फिर दुबारा जब गया था तो इस डूरेशन में जो ये डूरेशन है हमारा यहां से वो इंडिया में नहीं था इन डूरेशन में इंडिया में नहीं था वो वापसी कब आया सर ये यह वापसी आया 15 6 2020 यह duration पे फिर 15 6 के बाद अच्छा इस दिन दुबई गया है यानि यह वाला duration जो है इंडिया में है ठीक है इसके बाद दुबई चला गया यह दुबई जाने के बाद फिर वो वापस आया है कब 14 एक यानि 14 1 2021 को खीक है और इंडिया में जाके settle हो गया है वो इसका मतलब सर एक तो यह duration में इंडिया में है और यहां से यहां तक का जो duration है ना जो मैं कर देता हूँ green marker से वो इंडिया के अंदर और यहां से यहां तक इंडिया के अंदर समझे बाद यह तो एक clarity मिल गई के सर कुछ duration के लिए इंडिया में से गाइब है हाला कि उपर में बहुत बार बोला है come back go चला गया आ गया हो हम बाद में देखेंगे पहले इसको देखते हैं सर यहां से यहां इंडिया में है एक अप्रेल से तो अप्रेल में पूरे टाइम इंडिया में था तो बात करते हैं अप्रेल में अप्रेल में कितने दिन रुका मैं में कितने दुन रुका 31 जून में जून में कितने दिन सिर्क 15 दिन ठीक है ना अब आजाओ जुलाई जुलाई, अगस्ट, सेप्टेंबर, अक्टूबर तो है नहीं, ना तो जुलाई में है वो, मैं पूरा लिख देता हूँ, जुलाई में कितने दिन रुका, अगस्ट में कितने दिन रुका, है नहीं वहाँ पे, सेप्टेंबर में कितने दिन रुका, है नहीं वो, में आ गया कि 14 को आ गया तो 14 इंडिया में काउंट करोगे कि तो कितने दिन होंगे 31 में से सिंपल सी बात है 31 में से 14 माइनस कर तो कितने दिन का होगा काउंट कर लो नहीं तो 14 इंडिया में काउंट करोगे 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 26 27 28 29 30 31 तो हाँ बिल्कुल सही बोल रहा थारा किसने बताया सत्रा यह अठारा दिन पाई लाइव क्लास में जितने बच्चे इतने सारे बच्चे देख रहे हैं लाइव क्लास में वो भी जवाब दे लेट कोर्स परचेस किया है तो आपको बैक अप क्लास है अवेलेबल वहाँ देख सकते हो आप चलिए जनवरी के बाद आजाते हैं फैब फैब की हम बात करते हैं तो फैब में पूरा इंडिया में और 21 है तो कितने दिन होंगे 28 यह सब भी ध्यान देना है मार्च में चलिए काउंट करते हैं पूरे को काउंट करते हैं कितने पूरा पहले यह काउंट कर लो क्या हो गया टोटल कितना आ रहा है टोटल बतागा 153 153 दिन ठीक है 153 डेज वो करंट येर में जिस साल का हमें टेक्स निकालना है वो इंडिया में यानि बेसिक कंडिशन कहता है 182 दिन और 60 और 365 दिन तो सर क्या यह 60 वाले के अंदर सब चेक करना पड़ेगा हमें इसे क्योंकि 182 वाले से तो बची गया यह अब यह इंप्लॉइमेंट परपस के लिए भी नहीं जा रहा कुछ कुछन में नहीं बताया है तो अब हम इस पर लगाएंगे दूसरी कंडिशन क्या करंट येर में 60 दिन है और पिछले चार सालों में कितने दिन 300 अब हम इससे पीछे के न 10 साल काउंट कर लेते हैं क्यों सर इससे पीछे का 10 साल क्यों लिखने जा रहे हो मैं अभी लिखके इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए ठीक है पीछे के 10 साल मैं यहां पर लिख दूँ यह क्या है हमारा 20 21 है तो क्या होगा हमारा कि 19 बीस अठारा सत्रा सोला पंद्रा चौदा तेरा बारा ग्यारा दस हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस कि 19 बीस नहीं अठारा सतरा सोला पंद्रा चौदा तेरा बारा ग्यारा यह हमारे पास मैंने कुछ यह लिख लिए हैं आपके लिए जो की थोड़ा क्लियर्टी मिल जाए क्या है मैं इसको या तो इधर लिख देता हूं इधर स्पेस है ना इसको इधर ले जाते हैं किसको यहां पर कितने दिन रह रहा है 66 हो सकता है कहीं यहां 66 होगा यह तो है सर अब काउंट करते है 16 17 में भी कहीं बीच में गया है छोड़के तर 16 17 में कब गया था सेप्टेंबर में सेप्टेंबर तक तो इंडिया में था इसका मतलब सर 16 17 में बात करूं मैं 14 2016 से लेके कितने 15 9 2016 तक वो यहीं पर था तो काउंट करो कितने दिन होते हैं सर एप्रेल में था वो 30 में में था वो 31 जून में था वो 30 जुलाई में था वो 31 ओगस्ट में था वो 31 सेप्टेंबर में था वो 15 कितने दिन हो गए कितने हैं कितने हैं 168 सही बताना भाई जो लाइव क्लास में बच्चे हैं वो भी बताएं 168 अब बात करते हैं यहां से जब गया ना वो इंडिया से बाहर में पूरा कुश्चन दुबारा समझा हूँगा जब इंडिया से वो बाहर गया ना सेप्टेंबर में छोड़के फिर वापसी आया 19 में 19-2019 में वापसी आ गया और फिर 15-6-20 को छोड़के गया तो 19 की बात करें तो 19 ये वाला साल कौन सा वाला साल होगा सर ये कौन से मैं आएगा september 19 में आया इसका बाद साल तो 20 में खतम होगा न 19-20 होगा 19-20 में वापसी आया ये कब आया सेप्टेंबर और कहां रहा वो सेप्टेंबर से लेके कब तक रहा वो सेप्टेंबर के बाद October इंडिया में है September पूरा इंडिया में October पूरा November, December, January, February March पूरे के पूरे कितने मैंने 7 महिने तो आप 7 महिने का अगर मैं डेटा यहां पर बताऊ न तो 30 दिन प्लस सेप्टेंबर के बाद October 31, October के बाद क्या आता है हमारा November 30, December 31, January 31, February 29 और March कितने दिन होगे सर इसके 200 अब 18-19 में बताओ क्या था इंडिया में 18-19 में इंडिया में नहीं था वो 16 के बाद सीधा 19 में आया अब कोस्चन का सेनेरियो समझना कोस्चन का सेनेरियो समझना सबसे पहले सर हमें B21 का Residential Status निकालना था तो हमने B21 का सबसे पहले Basic Condition चेक करने के लिए 20-21 जहां से सुरू जहां से खतम होता वो पता करो तो 20-21 का मैंने यहां से यहां तक निकाला तो count किया गया कि April 20 में क्योंकि वो वापस आ गया था कब वापस छोड़ के जाता यह कब June में छोड़ के जा रहा है तो सर June से पहले तो इंडिया में यह ना तो यहां से यहां तक इंडिया में था और इसके बाद यह वाला एरिया वो इंडिया से बाहर गया और यह इंडिया में आ गया तो उस सभी को मैंने मंत को यह सब्लाइन कर दिया सरफेल में 30 यALD YE I will do that बाद हमें पिछले यह वाला कंडिशन पूरा नहीं करता तो हमें दूसरा computation कमठा करना पड़ता कॉन वाला साथ दिन और 365 वाला वो पिछलेиф चार साल में तो पिछले चार साल यहां से कहां तक हो जाएंगे कौर है कि कि 10 कितने हो रहे हैं आपने वोला सर यह 301 हो रहा है तो यह अब थोड़ा सा एक कंडिशन तो उसने पूरे कर दिया समझे पहले यहां तक देखो मैं यह क्यों लिखने जा रहा हूं अभी आपको समझ में आ जागा पहले यहां तक किसी को डाउट कि सेप्टेंबर में 16 दिन कह र यह सेप्टेंबर में मैंने 15 लिखा है कब वापसी आए हैं पंदर ही हो तो 381 डेज 213 ठीक है यहां तक किसी को डाउट है तो ठीक नहीं तो फिर मैं अडिशनल कंडिशन लगा हूं क्या यह वाला पहले यह वाला समझ में आ गया इसको अलग कर देते हैं यह यह बार बार आपको कंफ्यूजन कर सकता है इसलिए इसको अलग हटा दो यह लेजिए यह साइड कर दिया सर यह बाते चेक करा मैंने बेसिक कंडिशन नंबर वन नॉट सेटिसफाइड बड़ टू जब चेक किया 60 डेज वाला तो साट दिन तो था अब आ जाते हैं पिछले चार सालों में तो चार सालों में 381 हो गया जबकि कंडिशन क्या कहता है तो अब यहां से दिखनी रही है तो कोई बात नहीं अब देख लो पहले ये वाला समझ में आ गया अब इधर की बात करें तो बेसिक कंडिशन नंबर टू क्या कहता है सर करेंट यर में 60 है करेंट यर में 60 से जादा ही है अब चेक करो यही तो यही तो एपिछले चार साल और यही तो इसलिए मैंने पूरे लिख लिया सामने दिखे आपको तो चार सालों में कितने दिन रह गया तो सेकिंड कंडिशन इसने कंप्लीट कर दिया यानि जो basic condition वाला problem था जो हमने करा था वो तो complete कर चुका है पहले यहां तक देखे किसी को doubt किसी को doubt अब बोलता है question कि आप additional condition लगाओ पिछले 10 सालों में 2 बार are resident होना चाहिए पिछले 10 साल को count करते हैं color change कर देते हैं पिछले 10 साल को अब यहां से यहां तक यह पूरे 10 साल है अब इससे 10 साल में 2 बार resident होना चाहिए सर 2 बार resident होने का मतलब यहां हो गया 213 दिन यहां हो गया 213 दिन तो R बन गया यहीं पे चलो इसमें नहीं बना इसमें भी नहीं बना इसमें भी 0 दिन है और इसके अंदर 168 दिन इसमें भी नहीं बना लेकिन यहां पर अब तो सब में बन जाएगा यानि additional condition number one तो मैं कह दूं यहां पर कि सर इसने basic condition number two okay additional condition number one okay अब additional condition number two अब पसले साथ सालों में अब पिछले साथ साल को देख लेते हैं कौन सा बनता है अब यहां पर खीचर साथ अ कि एक दो याहां टीन चार पांच हे साथ यानि यहां यह तक ये ठीक है साथ साल क्या 365 दिन 730 दिन बन रहे हैं बन रहे हैं क्योंकि ये तो अकेला ही 12 साल में बन जाएगा इसका मतलब इसने additional condition number 2 भी ओके अब क्या status बन गया अब बताईए doubt बच्चों का जवाब आ गया live में भी आर ओ आर 19-20 का बता दो फिर से प्रियंका 19-20 का क्या बताना है मैं समझा नहीं एक बार ठोड़ डिटेल लिख दो अच्छा ये 19-20 19-20 में हुआ ये के सर ये 19-20 के अंदर देखो ये वाला साल ये वापसी आया इंडिया के अंदर कम बैक वापस आया तो एक सेप्टेंबर 2019 में वापसी आया तो 19 वाला खतम कब होगा जनवरी के बाद 20 लग जाएगा ना तो ये हो गया 19 और 19-20 की देखा जाए तो सेप्टेंबर महीना है ये सेप्टेंबर में 30 इंडिया में ये औक्टूबर 31 नॉवंबर 30 दिसंबर 31 ये पूरा हमने काउंट किया और यहां तक 213 दिन था ये 19-20 के अंदर समझे अभी भी नहीं गया ये इसके बाद क्या आएगा एप्रेल और ये वाला स्टार्ट हो गया एप्रेल में इंडिया में कब गया फिर उसके बाद ये जून को यहां गया था तो इसलिए ये वाला डूरेशन भी आपका यहां पर काउंट हो गया ये भी क्लियर हो गया ये भी मैंने सार अकाउंट कर दिया, बताइए किसी को डाउट है, काफी बच्चों का जवाब आगए, और और किसी का डाउट है, इसको लिखना कैसे है, वो भी मैं दिखा देता हूँ, है, हुआ है, यानि, सर, हमें चेक कैसे करना है, सबसे पहले तो हम बैसिक कंडिशना को पहले हम एक टाइम लाइन पर लिखलो, या जैसे भी लिखना है, लिखलो, वो करेंगे, उसके पिछले 10 साल को लिखेंगे, अभी लिखने के आदर डालो जब प्रैक्टिस हो जाएगा तब आप औरली फिंगर पे भी कर सकते हैं ठीक है ना क्योंकि जब प्रैक्टिस हो जाएगा तो मैं क्या बोलूँगा यार इतने बार 365 365 रह रहा है इससे पहले यह तो दोनों करी लिया इसने मैं सिर्फ बेसिक करूँगा और बोलूँगा अडिशनल दोनों हो गया और चलो complete मैं इतनी कहानी नहीं यहां पर चेक करूँगा जब आपका प्रैक्टिस हो जाएगा तब लेकिन अभी आप सारे डिटेल में चेक करोगे ठीक है चलिए सर इसके आंसर पर भी एक बार फोकस करते हैं कि लिखना कैसे एक्जाम के अंदर आंसर यह देखे जो हमने सारे डेज निकाले थे 168 किस में था निकाला था या गलत निकाल दिया आपने हाँ ठीक ही निकाला ठीक निकाला 168 213 यह सारी चीज़े बात का है solution में क्या करा इसने यह basically देखोगे न तो 16, 17, 17, 18, 19, 20 और यह current year है यह हमारा जो साल है न यह हमारा साल है और यह पिछले चार साल आपको यह calculation दिखाना चाते है तो आप दिखाईए नहीं तो बागी देखे आंसर क्या कहता है आसर कहता है एक सेटिस्पाई सेकन एडिशन कंडिशन रिकवाइड अंडर दा सेक्शन 061 60 डेज, सेकिड कंडिशन Wisconsinγαने गलत वर्ड यूस कर लिए और सेकिड कंडिशन सेटिस्पाई करता है जो की आप सेक्शन को Quote नहीं करें तब भी कोई दिक्कत नहीं बच्छा पूछ बच्छ यह मां लेते हैं यांत कोटन करीए दरबाइज लुए नहीं है अगर मुझे याद नहीं सकते लेकिन अगर आपने गलती से यहां पर 63 लिख दिया 7 लिख दिया तो नंबर जरूर कट जाएंगे आपके कि बेसिक कंप्लीट करेगा नहीं नहीं एडिशनल तो सब पर होगा कर इंडिया में रह रहा है तभी तो एडिशनल लगा रहा है अगर वो इंडिया में रही नहीं रहा है तो एडिशनल की बात नहीं एक पर देख रहेते हैं फिर बताना क्याता इसने second basic condition 60 दिन वाला complete किया है जो कि 365 दिन और more रह रहा है preceding relevant previous year कितने वही बात लिखा है कि भाई हमने इस वेक्ती ने second basic condition complete कर दिया जो क्या था हमारा 60 दिन during the year end 365 days relevant previous year या फिर preceding year में होगे पहली बात complete दूसरी बात लिखने की जुरत नहीं है hence his status for the assessment year 2021 जो निकाल रहे थे resident and ordinary resident बताइए कोई दिक्कत लिखती है अगला question आगया समझ में है कैसे लिखना है ये रहा आपके सामने answer अब जिसके जो जो doubt बन रहे हैं अगर फिर भी तो आप बताइए मैं doubt को solve करता हूँ मैं PDF दूँगा answer का आप आराम से लिख लेंगे उसको ताकि आप उसको समझ भी पाएं मैं अभी समझाता जा रहा हूँ जिस दिन shift होगा बिल्कुल definitely जिस दिन छोड़ के जाएगा वो दिन भी इंडिया में count किया जाएगा हां जी बताइए पर्स टाइम इंडिया छोड़ के गया था वो था 16 17 16 17 में कब गया था छोड़ के वो इस डेट पर यानि इस डेट पर जब वो छोड़ के गया था इसका calculation नीचे है अपरेल में तो इंडिया में था मैं में भी इंडिया में था जून में भी इंडिया में था टोटल 168 दिन था वो क्योंकि इस दिन तो चलाई गया ना इस दिन तक काउंट किया जो कि मैंने यहां लिख दिया इस दिन तो चलाई गया ठीक है ना अब बात करोगे कोई पूचता सर 18-19 था ही नहीं 17-18 भी नहीं था तो 00 डेस था हमारा बिल्कुल डिफ्रेंस है रेजिडेंट का मतलब अनॉर होता है कोई बच्चा बोलता है सर बेसिक कंडिशन कंप्लीट कर दिया तो उसे रेजिडेंट भी बोल देते हैं और अनॉर भी बोला जाता है कर दो